दोस्तों, v-dem या कहें वैरायटीज ऑफ democracy की रिपोर्ट आई है। दुनिया भर के देशों में दोस्तों भारत को top ten autocratisers की सूची में रखा गया है। अब आप पूछिएगा ऑटोक्रेटाइजर्स का मतलब क्या होता है, तो इसका मतलब है निरंकुश, यानी वो देश जहां की सरकार जनता के विचारों से नहीं चलती है, जिसे कोई फर्क नहीं पड़ता हो कि जनता क्या चाहती है, सारे कानून सारी नीतियां बस अपनी मनमर्जी से बनाती है, जनता से कोई लेना देना ही नहीं है। दुनिया के ऐसे टॉप टेन देशों में अब भारत भी शामिल हो चुका है। ये रिपोर्ट दोस्तों मोदी सरकार के धागे खोलने वाली रिपोर्ट है। मोदी की गारंटी कितनी पूरी होगी कितनी नहीं, ये ऊपर वाला जाने, लेकिन इस गारंटी की कीमत जो देश उठाने वाला है, इस रिपोर्ट से आप समझ पाएंगे। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। नमस्कार, स्वागत है आपका देशनीति में, मैं आपके साथ गेटी भाव्या।
देशनीति केवल सच्ची और पक्की खबरें।
एक सौ उनासी देशों में दोस्तों हमारा भारत आज अपनी लोकतंत्र खोकर एक सौ चार रैंक में पहुंच गया है। v-dem की रिपोर्ट ऐसा कहती है। v-dem एक ऐसी संस्था आप कह सकते हैं जो विश्व के अलग-अलग देशों में लोकतंत्र की स्थिति का मूल्यांकन करती है। सबसे पहले ये किसी भी देश के लोकतंत्र को पांच कैटेगरीज में बांटती है: electoral, liberal, participatory, deliberative and egalitarian, यानी चुनावी, उदारवादी, सहभागी, विचार विमर्शात्मक और समतावादी के आधार पर ये देश में क्या चल रहा है, लोकतंत्र या तानाशाही के बारे में बताती है। और इस रिपोर्ट ने भारत को चालीस से पचास प्रतिशत के बीच मध्यम वर्ग में लटकता पाया है। मतलब अगर ऐसे ही देश चलता रहा दोस्तों तो हम जल्द ही लोकतंत्र खोने वाले हैं। हमारा देश एक सौ उनासी देशों में सबसे बदतर हालत में पहुंच चुका है। दो हज़ार तेरह में भारत में तीव्र गति से हम निरंकुश देशों में शामिल होते जा रहे हैं, मतलब उन देशों में जहां तानाशाही चलती है। रिपोर्ट हमें हाल के समय में दस निरंकुश देशों में से एक बताता है, जो उन्नीस सौ पचहत्तर के स्तर पर जब इमरजेंसी आई थी, जब वियतनाम वार छिड़ा था, उस समय से अभी की बराबरी कर लोकतंत्र को नीचे गिरता बता रहा है। इस रिपोर्ट की अगर माने तो ये रिपोर्ट बताता है कि हम जिस भारत को सबसे बड़ा लोकतांत्रिक देश बोलते हैं वो असल में अब लोकतंत्र रहा ही नहीं है, बल्कि उल्टा दो हज़ार अठारह में जिस तरह चुनाव हुआ था, ये रिपोर्ट उसे पूरी तरह से लोकतंत्र की हत्या मानता है, जिसे दो हज़ार तेईस में भी कंटिन्यू किया गया था। इसके हिसाब से बयालीस ऐसे देश हैं जिसमें एक तंत्र चल रहा है, मतलब पैंतीस परसेंट वर्ल्ड पॉपुलेशन, और हमारे देश की जनता विश्व के अठारह प्रतिशत पॉपुलेशन है।
V-dem लिबरल democracy इंडेक्स में पिछले बार के मुकाबले इस बार की स्थिति को और गिरता बताया। शून्य दशमलव अट्ठाईस का स्कोर देते हुए उदारवादी की सारी संभावनाएं कमजोर होते हुए बताया है। इस मामले में रिपोर्ट ने भारत को बानवे रैंक पर रखा है। साथ ही बताया है कि हमारा देश सारी हदें लांघते हुए जनता को समान अधिकार देना भी भूल चुका है और माइनॉरिटीज पर अत्याचार भी करता है। डेम electoral democracy इंडेक्स के मुताबिक भारत लोकतंत्र को चुनावी हिस्से से भी खत्म होने का अंदेशा लगाता है। इसमें हमारे देश को v-dem ने 110 रैंक पर रखा है और साथ ही बताया है कि क्लीन इलेक्शन इंडेक्स अंडर 20 में आता है, जिससे हमारे देश का दूर दूर तक कोई ताल्लुक नहीं है। इगैलिटेरियन कॉम्पोनेंट इंडेक्स ने हमारे देश को तार तार ही कर दिया है। सबको समान तरीके से ट्रीट करना हमारा देश, हमारे देश की सरकार भूल चुकी है। इस फील्ड में v-dem ने हमारे देश को दोस्तों बाकी देशों के मुकाबले सबसे निचला स्थान दिया है, एक सौ सैंतीसवां रैंक। बात करें पार्टिसिपेटरी कॉम्पोनेंट इंडेक्स की तो दोस्तों इसमें भारत को 103 रैंक पर रखा गया है, जो कि फिर से कोई अच्छी खबर नहीं है। मोदी जी के अच्छे दिन जनता के लिए बुरे साबित हो रहे हैं। दोस्तों काफी बुरा दिन आ गया है। रिपोर्ट की अगर माने तो रिपोर्ट ने डायरेक्ट मोदी पर क्लेम करते हुए रिपोर्ट में बताया है कि भारत की हिंदू राष्ट्रवादी पार्टी यानी भारत जनता पार्टी ने यूएपीए का गलत इस्तेमाल, कानूनों का गलत इस्तेमाल, किसी पर भी राजद्रोह का इल्जाम लगा के उसे जेल में डाल देना, मानहानि करना और दूसरों पर डिफेमेशन का गलत इस्तेमाल करना, आतंकवाद विरोधी के नाम पर खुद आतंकवाद फैलाना से लेकर साइलेंस क्रिटिक्स यानी आलोचनाओं को हवा नहीं देना, मीडिया के द्वारा लोगों तक बातें नहीं पहुंचाना और धर्मों के नाम पर देश को विभाजन की ओर घसीटना एक बहुत बड़ा कारण बताया है लोकतंत्र को खत्म करने का। दोस्तों गौर कीजिएगा, ये सब मैं नहीं बोल रही हूँ, रिपोर्ट बोलता है। रिपोर्ट ने मीडिया पर सरकार का कब्जा और सोशल मीडिया पर लोगों को बंधित करने जैसा जिक्र भी किया है। देश जितना हंसता खेलता आपको टीवी और सोशल मीडिया पर दिखता है ना दोस्तों, उतना है नहीं। छोटे बच्चे की तरह आपको एक दो लॉलीपॉप पकड़ा दिया जाता है, आप एंजॉय कीजिए। लेकिन देश दुनिया में हमारे देश से लोकतंत्र की समाप्ति का जिक्र अभी जोर शोर से चल रहा है। शायद आप भी कुछ वक्त बाद समझ जाइएगा, लेकिन तब क्या फायदा होगा, तब पछताए की हो जब चिड़िया चुग गई खेत। बाकी आप क्या धारणा रखते हैं इस रिपोर्ट को सुन के, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। और अभी आंखें खुल जाए तो देश शायद अब भी बच सकता है। देखते रहिएगा देशनीति। धन्यवाद।